आज की विडियों लोग बात कर रहे हैं B8 वर्सेज बीटी से गो ले करके 13 अक्टूबर को B8 PIT में सामिल होगा की नहीं इस पर बात करेंगे साथ ही सुप्रीम कोट में आपकी वकील क्या-क्या बाते हैं अपनी क्या-क्या कानूनी दाओ पे खेल सकते हैं रख सकते हैं इस प बात की बात है वहाँ बिहार गवर्मेंट ने अपना जो SLP था वापस ले लिया अब वापस लेने का क्या रण किया था मैंने पिछले वीडियों बताए ता फिलाली एक लाइन में बता दें जब जड़ साहब ने कहा जब इन्होंने कहा कि ब्यार गवर्मेंट ने कि जो प दायर किये हुए थे विहार गवर्मेंट की तरफ से उनके ओपर फायर हो गया फिर क्या हुआ उन्होंने अपना वेड़रां कर लिया अपना SLP यही कारण था फिलाल उनके पास बोलने को कुछ वहां था नहीं तो इसलिए उन्होंने वापस ले लिया में यही कारण अभी स कोट्स होते हैं जो कि अभी वकील यूज करें तो बड़िया रहेगा फिलाल अभी 13 अक्टूबर को बीट प्याटी में सामिल होगा इसको ले करके आपको पता ही है 66 लोगों ने दायर किये है याचिका और 13 अक्टूबर को इस सुक्रवार कमला माननी सुप्रीम कोट में ल से बीट प्याटी में सामिल हो जाए ठीक है फिलाल अभी यह जो मामला है कानूनी दाओं पेज का इसमें क्या क्या हो सकता है तो वकील लोगों के पास बहुत सारी आइडिया है जो कि जैसा सबसे पहली बात उन्होंने यह सोच रखी है कि अगर हम कहेंगे कि बीट प्याट से उसको लागू किया जाए अगर सारी वेकेंसी में लागू हो रहा है इसमें भी कंडिशन है वो पूछेंगे जास साब से अब जास साब कुद भजेंगे उसमें फिलाल अपकी वाले में ज्यादा कुछ बात नहीं हो पाया इसलिए लोगों ने अपनी बात रखनी पाई फिलाल अपकी ये प्लान है कि पहला चीज रखेंगे कि अभी जो वेकेंसी नेक्स्ट आई है मानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद जो भी परिच्छाएं होई है या जो भी प्रकरिया चल लहीं है उस पे लागू होता है भी एट्प्या टिम साविल नहीं होगा या इसके पहले जो वेकेंसी चल चुकी है जो लोग अभी कारिगराथ हैं सिचक उनको निकाल दिया जाए ऐसा नहीं कह सकती ठीक है फिलाल बड़ा मुश्किल है ये सब्द यूज करना कि सबको निकाल दिया जाए क्योंकि उनका बस एक सब्द यूज कर लें कि हाँ पिछ जो बोलता रहता है कमजोर नस उसको पकड़े हुए अभी वकील देखिए क्या करते हैं इसको पेस करते हैं कि नहीं फिलाल वोग सोसल मीडिया पर सारी बाते रख रहे हैं तो जो पीसली वेकेंसी उस पे लागू होगा कि नहीं फिलाल और तीसरी बात जो आने आगे आने वेकेंसी उस पे लागू होगा कि नहीं है तो काफी लोग इतो आसान है समझ जाएंगे कि आने वाली वेकेंसी में तो लागू नहीं होगा बीएट प्याटी में लेकिन जो करन्ट वेकेंसी जो आ चुकी है जो प्रकिरिया चल लई है जैसा कि 36 गड़ हाई कोट में हुआ उसमें क्या हुआ यही तो हुआ यह मामला लोग लेके गए डियलेड वाले की मानी सुप्रीम कोट का फैसला 11 अगरस्ट को आया था उसके बाद जोईनिंग नहीं करा सकते तो 36 गड़ कोट ने कहा कि जो मामला 11 अगरस्ट को आया था उसके पहले ही वेकेंसी चल लई है तो इस पे लागू नहीं होगा तो ऐसे में यह लोग जोईनिंग कर लिए 36 गड़ वाले तो उसी को देखते हुए विहा गवर्मेंट भी वह लेके गई थी बात लेकिन अब पता नहीं बात क्यों नहीं रख पाए तुरंत विड्रॉक्यों कर लिए अपनी SLP क्या हुआ क्या म अब लोगों ने बहुत बात उसमें नहीं करी है जो जो मुख मुख पॉइंट थे डियलेट वालों ने उसमें सामने रखा है जजसाब के और उन्होंने उनकी बात को सुना है साब जब यह कह दिए डियलेट के वकील कि 11 अगस को जब आपका फैसला आ गया कि यह भी बीए एक्टूबर को एक बड़ा याचिका है ठीक है बड़ी याचिका में थोड़ा समय भी थोड़ा दे दिया जाता है क्योंकि काफी लोगों को अपनी बात जो है थोड़ी थोड़ी रखनी होती है तो अभी जो अकिल की संख्या है वह हो सकता है 5-6 रहे है अपकी उसमें एक्टूबर का ठीक है जल्दी देट मिलता नहीं है और डेट काफी आगे बढ़ा दिया जाता है तो कल क्या हुआ जैसे ही मानी सुप्रीम कोर्ट में बिहार गवर्मेंट अपना SLP वापस ले तो यह बिहार गवर्मेंट का जो SLP वापस होने से सुप्रीम कोर्ट ने उस म मैटर भी डिस्पोज नहीं होता है मैटर डेट आगे बढ़ जाती है सुनते हैं बस क्या करते हैं दो महिने का तीन महिने का डेट लगा देते हैं अब बड़ी कमी सुने होंगे कि इस तरह का फैसला कहीं है गए एक ही में नहीं पट गए फिलाल बिहार गवर्मेंट चाह र के बास बहुत सारे रास्ते हैं वो तो मैंने अपने काफी वीडियोज में सर्जा किया ही है फिलाल आपकी क्या रहा है बेट प्यार्टी को लेकर के क्या होगा सुप्रीम कोर्ट में तेरे एक्टूबर को कमेंट वक्स में लिखिएगा फिलाल आपकी दूस्त नहीं कि अधने क्या है।